नमस्ते फ्रेंड, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम कॉम्प्लेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। लोगों को बहुत ज़्यादा क्वेरीज रहती है अबाउट फेयरनेस, गोरापन, कि रात भर में गोरापन कैसे पाएं, गोरापन के लिए कोई डे क्रीम, हम हमारी स्किन को नेचुरली गोरा कैसे बना सकते हैं या हम गोरे कैसे बने।
दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमारी त्वचा के गोरे या काले होने का कारण क्या है, या किसी बीमारी के कारण क्या शरीर का रंग चेंज हो जाता है, या फिर किसी मेडिसिन या दवाई से शरीर के रंग को चेंज कर सकते हैं, और क्या स्किन को किसी भी तरीके से नॉर्मल करने का कोई इलाज है, और यदि है तो उसका homeopathic treatment. तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम कॉम्प्लेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं तो उसके पहले यह जानना जरूरी है कि पूरी दुनिया में पांच कॉम्प्लेक्शन के लोग रहते हैं: white, fair, whitish, brown and dark brown.
दोस्तों, अब हम यह समझते हैं कि हमारे स्किन का कलर किन कारणों से बनता है, उसके पीछे क्या फैक्टर होते हैं। मीन्स हमारे स्किन का कलर डार्क या लाइट किन कारणों से हो सकता है। दोस्तों, हमारी त्वचा में मेलेनोसाइट्स नाम की सेल्स होती हैं और इनमें से मेलेनिन पिगमेंट निकलता है, और इस मेलेनिन पिगमेंट के कम या ज़्यादा होने से लोग डार्कर होते हैं या लाइटर होते हैं। ये मेलेनिन पिगमेंट हमारे हेयर, हमारी आईज़ और हमारे स्किन का कलर बनाता है। इस पिगमेंट की एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी खासियत होती है कि ये अल्ट्रावायलेट सन की जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं उनसे हमारी स्किन को, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। फ्रेंड्स, जिस Skin colour को लेकर आप और हम पैदा होते हैं, नॉर्मली तो उसको पूरी लाइफ हमारे साथ रहना चाहिए, पर कुछ फैक्टर्स के कारण हमारी बॉडी के स्किन का कलर चेंज होता रहता है। इसके कुछ फैक्टर्स होते हैं। नंबर वन पे है हार्मोनल फैक्टर। जब शरीर के हार्मोन्स में चेंज आता है तो स्किन का कलर चेंज हो जाता है। जैसे कि प्रेगनेंसी में फेस के ऊपर धब्बे हो जाते हैं, यहाँ पे ऐसा निशान बना के धब्बे हो जाते हैं, उनको हम Melasma बोलते हैं। दोस्तों, आपने नोटिस किया होगा कि जहाँ हम घड़ी पहनते हैं वहाँ का कलर चेंज हो जाता है, क्योंकि सूरज की अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण हमारे शरीर का कलर टैन हो जाता है। इसे बोलते हैं environmental factor. Number third factor होता है जेनेटिक फैक्टर। यदि किसी बच्चे के पेरेंट्स डार्क या लाइट कलर के होते हैं तो बच्चे का कलर भी डार्क या लाइट हो सकता है। नंबर फोर फैक्टर होता है कोई केमिकल या कोई ड्रग इंड्यूस्ड फैक्टर। मीन्स यदि किसी पार्लर में या किसी मेडिसिन के थ्रू बॉडी में केमिकल गया है तो भी बॉडी का कलर चेंज हो सकता है। अब हम बात करेंगे मेलेनिन पिगमेंट के कम या ज़्यादा होने के कारण शरीर में कौन-कौन सी बीमारियां हो जाती हैं। जब शरीर में मेलेनिन पिगमेंट ज़्यादा हो जाता है तो उसे Hyperpigmentation बोलते हैं। ये इसके तीन मेन रीज़न हो सकते हैं, या तो कोई हार्मोनल फैक्टर, या अल्ट्रावायलेट रेज के कारण, या नंबर तीन हो सकता है किसी ओल्ड स्किन डिजीज़ के कारण बॉडी में डार्क स्पॉट्स हो गए हों। ये Hyperpigmentation मेनली तीन तरह से होता है। पहला Melasma, दूसरा freckles या उनको हम झाइयाँ बोलते हैं, और तीसरा होता है P I H, post inflammatory hyperpigmentation. दोस्तों, अब हम सबसे पहले बात करेंगे Melasma की। Melasma या कोलेज्मा बोल सकते हैं इसको। Melasma में क्या होता है, शरीर में दाग धब्बे हो जाते हैं, डार्क कलर के स्पॉट्स हो जाते हैं। मेनली वो फेस पर मिलते हैं और ऐसे सिमेट्रिकल पोजीशन में मिलते हैं। मीन्स इस तरफ मिलेंगे तो इस तरफ भी मिलेंगे। इसमें एक बटरफ्लाई लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है। ये प्रेग्नेंट लेडी को मेनली होता है। ये फेस के साथ साथ शरीर के दूसरे हिस्सों में भी हो सकते हैं। इनमें कोई खुजली या जलन नहीं होता है। इनके मेन कारण होते हैं या तो प्रेगनेंसी में हो रहा है, या फीमेल ने बर्थ कंट्रोल पिल्स ले रखी हैं, या उनको स्ट्रेस है किसी को, या थायराइड के कारण ये हो सकता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे freckles की, मीन्स झाइयाँ या इनको सन स्पॉट्स भी बोलते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जब सूरज की रोशनी डायरेक्ट हमारे शरीर पर पड़ती है तो जिन हिस्सों पर पड़ती है, जैसे कि फेस हुआ, हैंड, शोल्डर और आर्म्स, इन पे डार्क कलर के स्पॉट्स हो जाते हैं। इनको हम झाइयाँ कहते हैं। इनमें कोई दर्द या खुजली या जलन नहीं होता है, लेकिन लुक्स के हिसाब से लोग कॉन्शियस हो जाते हैं। अब बात करते हैं P I H means post inflammatory hyperpigmentation. जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि कोई पुरानी चोट, कोई सूजन, कोई जलन के कारण जब शरीर में धब्बे छूट जाते हैं तो उनको हम पी I H बोलते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जब शरीर में कोई चोट लगती है तो मेलेनिन पिगमेंट वहाँ पे ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा होकर रिपेयरिंग का काम करता है, इसलिए वहाँ की स्किन डार्क हो जाती है। दोस्तों, अब यह बात आती है कि इस तरह के पिगमेंटेशन का ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाना चाहिए। यदि हमने केवल डार्क स्पॉट्स या धब्बों का ट्रीटमेंट किया तो वो ट्रीटमेंट बहुत ही टेम्प्रेरी हो जाएगा। एक्चुअली यह अंदरूनी बीमारी के कारण ये धब्बे आते हैं, तो यदि हमने इसका इलाज करना है तो इसके कारण को ख़त्म करना पड़ेगा, अंदरूनी बीमारी को ख़त्म करना पड़ेगा, तो वो एक परमानेंट ट्रीटमेंट होगा। अब हम इसके homeopathic treatment की बात करते हैं और सबसे पहले नाम आता है पल्सेटिला 200 का। जब शरीर में हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण डार्क स्पॉट्स होते हैं तो ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। और जब प्यूबर्टी के टाइम के एकने के मार्क्स छूट जाते हैं, जो पुराने ओल्ड मार्क्स होते हैं, उनमें भी पल्सेटिला बहुत अच्छा काम करती है। इसके आप दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को ले सकते हैं। अब इस कड़ी में नंबर टू मेडिसिन है कॉलोफाइलम 200। कॉलोफाइलम 200 भी हार्मोनल इम्बैलेंस पे ही काम करती है, लेकिन उसका काम तब होता है जब प्रेगनेंसी के लेटर मंथ्स में या प्रेगनेंसी के बाद लोगों को Melasma लाइक कंडीशन बन जाती है, फेस पे डार्क कलर के स्पॉट्स आ जाते हैं, तो उस कंडीशन में कॉलोफाइलम 200 बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, इसको भी आपको दो ड्रॉप सुबह और दो ड्रॉप शाम को देने हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे सीपिया ऑफिसिनलिस 200 की। दोस्तों, दाग धब्बों के केस में सीपिया एक शो स्टॉपर की तरह काम करती है।
ये हर तरह के दोस्तों, हर तरह के दाग धब्बे में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं इसके। और स्पेशली यदि फेस पे, चीक्स पे, दोनों गालों की तरफ डार्क कलर के स्पॉट्स हैं, Melasma की कंडीशन है, स्किन बहुत डार्क रहती है, फीमेल बहुत थिन लगती है, बहुत कमज़ोर लगती है, तो ये मेडिसिन बहुत कारगर है दोस्तों। इसको भी आपको दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को लेना है। अब हम बात करेंगे कैडमियम सल्फ 200 की। इस मेडिसिन को हमको तब लेना है जब सूर्य की रोशनी में बहुत टाइम तक रहने के कारण शरीर में दाग धब्बे हो जाते हैं, तो ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। इसको भी आपको दो ड्रॉप मॉर्निंग में और दो ड्रॉप इवनिंग में लेना। अब मैं बात करूँगी सल्फ़र 200 की। सल्फ़र 200 हम तब लेते हैं जब स्किन में बहुत सारे एक्ने हो, डर्टी लुक हो, स्किन का लुक ड्राई हो और बहुत सारे दाग धब्बे हों, तो ये बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। सल्फ़र के डोजेस को आपको सुबह सुबह खाली पेट लेना है, या तो दो ड्रॉप लीजिए आप सुबह सुबह खाली पेट, या फाइव पिल्स लीजिए सुबह सुबह खाली पेट।
दोस्तों
लास्ट में एक बात कहना चाहूँगी, फेयर ना होना या डार्क कॉम्प्लेक्शन का होना कोई बीमारी नहीं है कि उसका क्रीम लगा के या कोई मेडिसिन खा के इलाज किया जा सके। पर हाँ, यदि आपको कोई स्किन रिलेटेड बीमारी है, कोई डिजीज़ है, तो उसका सही समय पर सही इलाज लेके आप नॉर्मल क्लियर हेल्दी स्किन पा सकते हैं।
हैं।
दोस्तों, यदि आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो like, share and subscribe. Thank you.